नमो नमः। सूक्तिमौक्तिकम् इस पाठ के अभ्यास को हम करने जा रहे हैं। बिना देरी के हम अभ्यास को आरंभ करते हैं। देखिए, सर्वप्रथम अभ्यास है एक पदेन उत्तरम लिखत। पहला प्रश्न हम देखते हैं, वित्ततः क्षीणः कीदृशः भवति। वित्ततः धन से क्षीण अर्थात कमजोर। श्लोक में लिखा है अक्षीणः वित्ततः क्षीणः, यानी जो धन के नाश होने से गरीब हुआ व्यक्ति है उसको गरीब माना नहीं जाता है, क्योंकि यदि वो चरित्र से गरीब नहीं है, चरित्र से धनी है, सच्चरित्रवान है, तो वो धनी ही माना जाएगा। कस्य प्रतिकूलानि कार्याणि परेषां न समाचरेत्। देखो, प्रतिकूल अर्थात बुरे कर्म दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। आत्मनः, ये श्लोक का वचन है, यानी अपने लिए जो बुरे लगने वाले कर्म हैं वो कर्म दूसरे के साथ भी हमें नहीं करना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, कुत्र दरिद्रता न भवेत, कहाँ पर दरिद्रता नहीं होनी चाहिए? श्लोक है ना, तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। अरे दरिद्र वचन में नहीं होना चाहिए, मीठे वचन बोलने में दरिद्र हमें नहीं होना चाहिए, सदा मीठी वाणी हमारे मुख से निकले। घ नंबर का प्रश्न है, वृक्षाः स्वयं कानि न खादन्ति। वृक्षाः पेड़ क्या नहीं खाते हैं स्वयं? स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः, आप लिखोगे फलानि। का पुरा लघ्वी भवति, पहले छोटी क्या होती है? शुरुआत में धीरे धीरे बढ़ने वाली सज्जनानां मैत्री भवति अथवा परार्ध छाया, दिन के उत्तरार्ध की दोपहर के बाद की छाया भी धीरे धीरे बढ़ने वाली, शुरू में छोटी वाली। तो श्लोक का अभिप्राय ये है, श्लोक में छाये व मैत्री खल सज्जनानाम, इससे आप समझ सकते हैं कि पुरा लघ्वी क्या होती है, या तो छाया होती है दिन, दिन के परार्ध की, अथवा सज्जन की मैत्री भी होती है, क्योंकि वहां पर दृष्टांत उपमा से समझाया गया है ना। अब हम दूसरा अभ्यास करेंगे। दूसरे अभ्यास में देखो, अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर संस्कृत भाषा में लिखें। यहाँ पर पूर्ण वाक्य से आपको उत्तर देना है। इसका देखते हैं क्या है प्रश्न। यत्नेन किम रक्षेत वित्तम वा वृत्तम वा। यत्न पूर्वक प्रयास से किसकी रक्षा करनी चाहिए, धन की अथवा चरित्र की? बताओ। श्लोक में लिखा हुआ है वृत्तम यत्नेन संरक्षेत, चरित्र का रक्षा करना हमारा प्रथम उत्तरदायित्व है। आप पूरे श्लोक को, पूरे श्लोक के लाइन को भी आप लिख सकते हैं, अथवा वृत्तम यत्नेन संरक्षेत न तो वित्तम ऐसे बनाकर भी लिख सकते हैं। ख नंबर का प्रश्न है, अस्माभिः किम न समाचरेत अथवा कीदृशम आचरणम न कर्तव्यम। बताओ इस प्रश्न का उत्तर क्या होना चाहिए। श्लोक में लिखा हुआ है आत्मनः प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत, क्योंकि ये प्रश्न हमें क्या नहीं करना चाहिए ऐसा प्रश्न का अभिप्राय है। और श्लोक में क्या लिखा हुआ है? अपने लिए जो अच्छा नहीं लगता हो, अपने लिए जो बुरा लगता हो, वो दूसरे के साथ भी नहीं करना चाहिए। तो हम श्लोक में से प्रतिकूलानि शब्द को लेकर बना सकते हैं, अस्माभिः प्रतिकूलम आचरणम न कर्तव्यम, ऐसे वाक्य बना सकते हैं। अथवा यदि आपसे न बन पाए और आपको ये श्लोक याद हो तो आप आत्मनः प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत, इस श्लोक के आधे भाग को पूरा पूरा लिख दीजिए, उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, जंतवः केन तुष्यन्ति, प्राणियां किससे खुश हो जाते हैं? हमने श्लोक में पढ़ा है ना, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवः, यानी मीठी वाणी प्रदान करने से प्राणी खुश हो जाते हैं। तो हम वाक्य बनाएंगे, जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति। अब अगला प्रश्न है, सज्जनानां मैत्री कीदृशी भवति, सज्जनों की मित्रता कैसी होती है? सज्जनानां मैत्री दिनस्य परार्ध छाया इव भवति, ऐसा हमें इस श्लोक से ज्ञात होता है। सरोवराणां हानिः कदा भवति, बताओ सरोवर तालाबों की हानि कब होती है? मरालैः अथवा हंसैः विप्रयोगे सति भवति, यानी जब हंसों के साथ उनका वियोग होता है, हंस उड़कर चले जाते हैं तो सरोवर की हानि होती है। हम तीसरा अभ्यास करने जा रहे हैं। इस अभ्यास में क्या है? क स्तंभ में विशेषण है और ख स्तंभ में विशेष्य है। इन दोनों को हम जोड़ेंगे और विशेषण विशेष्य को एक साथ लिखेंगे। आस्वाद्यतोयाः, ये विशेष है इसका नद्यः, गुणयुक्तः इसका विशेष्य है दरिद्रः। दिनस्य पूर्वार्ध भिन्ना ये सज्जनानां मैत्री है और दिनस्य परार्ध भिन्ना खलानां मैत्री। अगला अभ्यास है जिसमें आपको दो श्लोकों की हिंदी अथवा अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करना है। इस अभ्यास को आप सीधे सीधे यहाँ से उतार सकते हैं। हिंदी अनुवाद मैंने रख दी है, उसको आप उतार लें। पंचम अभ्यास है भिन्न प्रकृतिक पदों को अलग करके लिखना। वक्तव्यम कर्तव्यम इत्यादि में सर्वस्वम भिन्न प्रकृतिक पद है। यत्नेन वचनेन इत्यादि में वचने भिन्न प्रकृतिक पद है। श्रूयताम इत्यादि में धनवताम शब्द अलग शब्द है। जंतवः नद्य इत्यादि में परितः ये शब्द अलग हैं। अब छठा अभ्यास देखिए, यहाँ पर स्थूल अर्थात मोटे अक्षरों में लिखे हुए शब्द को लेकर प्रश्न बनाना है। तो हम बनाते हैं वृत्ततः, इसको लेकर कस्मात् क्षीणः हतः भवति। ख नंबर में है धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा अवधार्यताम, इसका होगा किम श्रुत्वा अवधार्यताम प्रश्नवाचक चिन्ह। ग नंबर में है वृक्षाः फलम न खादन्ति। वृक्षाः है इस शब्द को लेकर के के फलम न खादन्ति। घ नंबर है खलानाम मैत्री। खलानाम शब्द स्थूल है, केसाम मैत्री आरंभ गुर्वी भवति, प्रश्नवाचक चिन्ह। ऐसे प्रश्नवाचक चिन्ह को जरूर लगाएं, पूरे वाक्य को जरूर लिखें, क्योंकि नंबर इसी में मिलते हैं, ये CBSE का रूल है। अब हम सातवां अभ्यास करते हैं। इसमें लोट लकार में परिवर्तन करना है। आज्ञा, उपदेश, निवेदन इत्यादि के प्रयोग के लिए लोट लकार का संस्कृत में प्रयोग होता है। परस्मैपदी में तू ताम अंतु इत्यादि रूप में लगाकर हम प्रयोग कर सकते हैं। जैसे तू ताम अंतु अ अतम अत आनि आव आम। जैसे पठतु पठताम पठंतु, पठ पठतम पठत, पठानि पठाव पठाम। इसी को आधार बनाकर हम इस अभ्यास के क्रियापदों को परिवर्तन करते हैं। जैसे नद्यः आस्वाद्यतोयाः सन्ति, इसको हम बदलेंगे, संति को संतु हो जाएगा, नद्यः आस्वाद्यतोयाः सन्तु। वैसे ही प्रिय वाक्यम वदतु, ये ख नंबर में, इसको हम परिवर्तन करेंगे तो वदतु बन जाएगा, सह सदैव प्रिय वाक्यम वदतु। ग नंबर है, उसमें समाचरसी है ना, ये मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो हमें क्या करना होगा, अ वाला लगाना होगा, समाचर बन जाएगा। जैसे त्वाम परेशाम प्रतिकूलानि न समाचर। घ नंबर ते वृत्तम यत्नेन संरक्षन्ति, अंति लगा है तो अंतु करना है, ते वृत्तम यत्नेन संरक्षन्तु। अहम परोपकाराय कार्यम करोमि, तो इसमें आनी आना चाहिए, अहम परोपकाराय कार्यम करवाणी, लेकिन ण आया है, आनी के जगह में ण आया है। यदि किसी भी शब्द में र या श आ रहा हो आगे पीछे कहीं भी, तो न को ण होता है। ये पाणिनि का नियम है, रसाभ्याम नोणः समान पदे। इसके साथ आज का अभ्यास भाग यहीं पर पूर्ण होता है। नमो नमः, पुनर्मिलामः, धन्यवाद।